दोस्तो इस video में मैं आपको live market में option trading करके दिखाने वाला हूँ दोस्तो अगर आप option trading करते हैं और जागातर case में älaca RJ relevant तो दोस्तो सब से पहले आप रूप देखे यहां पर देखिए कि मेरा कितना profit चल रहा है और इस तरीके का आप भी profit निकाल पाएंगे काफी कम risk पे देखना चाहिए ताकि आप समझें कि आप option trading में क्या mistake कर रहा है जिसके कारण यह loss हो रहा है और आप यहाँ पर प्रूप के तौर पर दिखिए जो profit है इसको मैंने sell कर दिया तो अब मेरा profit दिखिए तकरीबन यहाँ पर साधे 300 का profit मैंने किया है काफी कम amount लगा करके काफी कम पर ट्रेडिंग करके और यह profit दिखिए तकरीबन 338 मतलब साधे 300 के आसपास का profit मेरा बना हुगा है और इस तरीके से अगर आप ट्रेडिंग करते हैं जो तरीका मैं आपको बताने वाला हूं तो कम पैसे में भी आप 500 600 का profit यहाँ पर निकाल पाएंगे और 500 600 profit लेकर के चल पर profit निकाल पाएंगे क्योंकि हम amount कम रखेंगे और target हमारा 500 होने वाला है कि 500 हमें डेली चाहिए ऐसा नहीं कि आज profit कर लिया और अगले दिन मेरा loss हो गया और कई बार loss करते हैं तो पूरा capital ही gap कर देते हैं और profit करते हैं तो कम करते हैं और loss ज्यादा करते हैं तो सभी आपको समझना चाहिए तभी आप यहां पे option trading करें तभी आप profit निकाल पाएंगे और जो profit आप देख रहे हैं यह profit आप भी निकालेंगे बस इस वीडियो को बिल्कुल ध्यान से देखेगा अगर आप कहीं पर भी mistake करते हैं चीजे नहीं समझते हैं तो एक गलती आपका सबसे पहले मैं grow application में आता हूँ तो grow application के हम यहां पे explore वाले features में आ जाते हैं पैसे हमें add कर लेना है और मेरे पास कितना पैसा है मैं आपको दिखाओं तो इस पर मैं click करूं तो तकरीबन तकरीबन 1300 रुपया मेरे पास amount पड़ा हुआ है जिसमें मैं कोसिस करूंगा कि 500 र तो 1300 के आसपास मेरे पास यहां पे capital है और इससे मैं trading करूंगा जिसमें यहां पे 300 के आसपास में निकाल चुका हूँ तो यहां पर दिखिए option trading करने के लिए आप यहां निप्टी 50 या फिर bank निप्टी में जाए तो दिखिए market decide करता है कि आपको किसमें जाना चाहिए तो इसमें जागा है तो आप इसमें trading करें यह पहला तरीका है जिससे आप खुड decide कर पाएं कि मैं यहां पे निप्टी 50 में trading करूं या फिर bank निप्टी में तो मैं आज बैंक निप्टी में मैं आपको trading करके दिखाने वाला हूँ तो जस्ट इस पर मैं किलिक करता हूँ अब पर किलिक करके candlestick pattern को देख सकते हैं और अनुमाल लगा सकते हैं कि market यहां से गिरेगा या फिर उपर जाएगा तो जब आप candlestick pattern सीखते हैं तो सभी चीज़े एक clear होता है मैं इसके उपर video बनाया हूँ अगर आप चाहे तो देख सकते हैं यहां पर देखे option chain का जो option है इसमें buy करेंगे लेकिन आज जैसे में आपको शुरू में बताए कि market गिर आए तो हम यहां पर put price के तरफ का buy करेंगे तो हम इसमें buy करेंगे अब इसमें भी यह दिखिए इसको बोलते हैं in the money, इसको 8 the money और इसको out of the money हमेशा trading in the money में करना चाहिए लेकिन इसके लिए capital ज इसको बोलते हैं in the money, इसको 8 the money और इसको out of the money तो हम इधर का buy करेंगे क्योंकि market आज गिरा है हम अनुमान लगा रहा है गिरा है कई बार होता ही है कि market गिरा है और हम जैसे buy करते है market उपर जला जाता है तो यह चीजे में आपको बताता हूं कि ऐसा क्यों होता है तो यहां जब भी आप यहां पर buy करेंगे बस आपको एचीज द्यान अपना है expiry date का यहां पर जो date दिख रहा है इसको expiry date बोलते हैं 13 November को expiry date है तो expiry date के दिन अगर आप यहां पर buy करते हैं और hold कर देते हैं मतलब बेचते नहीं है, sell नहीं करते हैं तो यह आपके पास पड़ा रह यहां पर अगर 14 November है 15 है 20 है जो भी है उसी दिन तक पड़ा राएगा और उस दिन यह automatic sale हो जाएगा आप profit में रहते हैं तब भी और loss में रहते हैं तब भी तो यहां पर बस date को ध्यान में रखना है तो यह भी कारण है कि काफी जादा लोगों को यहां पर loss होता है तो मैं मैं उमीद करता हूं कि सभी चीजे आप समझ रहें अगर आपको कोई चीजे समझ ना है तो आप comment करके पूछ सकते हैं तो expiry date तो बहुत दूर है अगर मैं आज का date आपको दिखाऊं तो यहां पर date देखेंगे 8 November है तो आज से 5 दिन बाद है expiry date जिसमें Saturday और Sunday को market बंद र सकते हैं क्योंकि मेरे पास तो टाइम ही टाइम है तो बस इस date को आपको ध्यान में रखना है उसके बाद यहां पर चलिए मैं आपको position बना करके दिखाता हूं तो बात आता है कि कि किस में position बनाए तो जैसे मैं आपको बताया कि आप इन दमने में चाहिए लेकिन capital इसमें ज्यादा होना चाहिए और हमारे पास capital कम है हम नया है हम सीख रहा है और हम कम capital पर अपने knowledge के बेस पर हम ज्यादा profit निकालेंगे यहां पर दिखेंगे दस से बारा हजार लगा करके जो 500 रुपया निकालते हैं हम उसको एक हजार में निकालेंगे और यह हो सते हैं सिर्फ औ है तब भी चलेगा और समझ कम है जनकारी कम है तब आपके पास ज्यादा पैसा होना चाहिए तो हम यहां पर out of the money में position मनाएंगे तो यहां पर दिखेंगे कि किस में position मनाएंगे तो जैसे मानली जी कि मैं सस्ते वाले में position मनाँगा यहां पर दिखेंगे अभी फिला लिए रेड में चल रहा है लोस का समभावना है लिकि लोस नहीं होगा क्योंकि मार्केट का मूड बता रहा है कि यह और गिरेगा और यह ग्रीन में आ जाएगा ठीक है तो यह आपके समझ पर डिपेंड करता है तो जैसे मानली जी कि मैं इसमें position मनाना चाहूं तो इस पर मैं click कर जो भी होगा आप लाइप रूप अभी देखेंगे तो यहां पर स्क्रोल करके थोड़ा समय नीचे आता हूं तो यहां पर देखेंगे कि इसमें बायर कितने हैं तो बावन परसेंट और श्यालीस परसेंट के आसपा सेलर है तो जिसमें बायर जाता हूं उसी में हमें बाय करना चाहिए उसके बाद यहां बाई पर क्लिक करेंगे अब बाई पर मैं क्लिक करता हूं तो यहां पर दिखें यह डिलीबरी में रहने देना है तभी आप एक हफ्ते तक वोल्ड कर पाएंगे तेरा तारीक तक अगर इंट्राडे चूच करते हैं तो आज के आज आपको सेल करना होगा अगर खुद से सेल नहीं करेंगे तो यह ग्रो एप्लिकेशन खुद से सेल कर देगा तो यहां पर हम डिलीबरी में रहने देंगे उसके बाद यहां पर लोट साइज देखिए एक लोट में 15 सिर होता है उसके बाद यहां पर पुछेगा कि मार्केट प्राइस बाइव करेंगे या फिलीमिट लगाएंगे तो यहां पर लिमिट लगाने मेंगे का उपसन अजये घगा तो अब यहां पर लिमिट लगा सकते हैं कि कि तरे बाइफिक तो इस प्राइप घट कहा रहा है पर 48елю रूपिज जितना चाहें तो भी बट पर गया है ुब傳 eg गया और गिर करके अगर 85 पर आता है तो यह बाई हो जाना चाहिए तो यहां से अगर प्राइस उपर चला जाए तो आप अपना लिमिट भी बढ़ा सकते हैं लेकिन मैं चाहूंगा कि थोड़ा सा पहले गिरे इतना पर बाई हो जाए उसके बाद मार्केट उपर जाए ताकि मिरको profit हो तो यहां पर 85 चूद करेंगे आप कम जादा कभी भी कर सकते हैं उसके बाद यहां बाई पर ट्लीक करेंगे अब जैसे ही बाई पर ट्लीक करेंगे यहां पर दीखे सेक्सेडूल हमारा order लग जाएगा यहां पर दीखे 85 का हम order लगाए है अभी यह 90 चल रहा है त तो यहाँ पे जैसे मैं order लगा दिया हूँ, अब यहाँ पे मैं कुछ दिर wait करता हूँ, और जैसे ही market गिर करके यहाँ पे buy होता है, तब मैं आपको अपना profit दिखाता हूँ, कि मेरे को profit हुआ या फिर loss होता है, अब जैसे ही कुछ दिर wait किया, तो यहाँ पर देखे, successful हमारा order buy हो गया है, और यहाँ पर देखे, order के section में जो price यहाँ पे so करा था, यहाँ पे so नहीं करेगा, तो जब यहाँ पर order में आपका यह जब buy हो जाएगा, यहाँ पर buy लिखा हुआ आ जाएगा, तब यहाँ पर position में आ करके, आप अपना position देख सकते हैं, तो अब चली मैं आ अभी जिसमें मैं position बनाया, 85 में मैं position बनाया था, और अभी 91, 92, 94 के आस पास इसका price चल रहा है, तो यहाँ पर देखे, तकरीबन यहाँ पर 500 रुपिया profit मेरा होने वाला है, और मेरा target भी था कि 500 रुपिया मैं profit यहाँ पर बनाऊँ, तो यहाँ पर देखे, जैसे ही आपक यहाँ पर किलिक करेंगे, तो यहाँ पर हमसे पूछेगा कि आप कितने का stop loss लगाना चाहते हैं, तो जैसे मैं 85 में बाई किया था, तो सबसे पहले हम यहाँ पर stop loss लगाएंगे, कि आखिर कितना गिर करके आएगा तो आप चाहते हैं कि sell हो जाए, तो जैसे माल लिजे कि मैं यहाँ पर चाहता हूँ, कि 70 पर गिर करके आए तो यह sell हो जाना चाहिए, और अभी इसका current price यहाँ पर देख सकते हैं, उसके बा करेंगे, कभी ऊपर नीचे होते रहता है, तो यहाँ पर जैसे माल लिजे कि 100 में target set करता हूँ, उसके बाद यहाँ सेल पर क्लिक करेंगे, अब जैसे ही सेल पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर दिखें हमारा order successful लग जाएगा, यह सेल में लग गया है, अभी यह सेल रही हुआ ह जब सेल हो जाएगा, तो यहाँ पर दिखें, जो सेल लिखा हुआ है, यह भी यहाँ पर दिखने लगेगा, तो अभी यह order लगा है, तो जैसे अभी देखें, यह 96 चल रहा है, और हमारा order 100 का है, तो थोड़ा सा और गिर करके आएगा, और 100 को टच करेगा, यह अपने आप सेल हो जाएगा, और अगर मार्केट उपर जाता है, तो जैसे हम 85 में बाई की हैं, और यह 94 चल रहा है, और अगर यह 70 पर आजाता है, तब भी सेल हो जाएगा, तो यहाँ पर इस केस में मेरे को लोस होगा, 100-200 का लोस हो सकता है, तो यही कारण है कि जब आपे stop loss लगाते ह कर लोग लोस करते हैं, तीन हजार है, पांच हजार है, दस हजार है, सारा का सारा पैसा गवाँ देते हैं, तो इसलिए stop loss लगाना जरूरी है, तो यहाँ पर देखे, अभी 92-93 के आसपास चल रहा है, और हमारा टार्गेट 100 का है, अब यहाँ पर पोजीशन वाले सेक्शन पर क्लिक करते हैं, तो यहाँ पर आकर के अपना पोजीशन देख सकते हैं, तो तगरीबन देखे, सारी 400 के आसपास मेरा प्रोफिट चल रहा है, अगर मैं चाहूं तो इतने पर मार्केट प्राइस पर सेल करके, इतना प्रोफिट लेकर के मैं निकल सकता हूं, तो यहाँ अगर आपको लगता है कि स्टोप लोस लगाया हूं, लेकिन बार-बार मार्केट उपर नीचे हो रहा है, यह सो को टच नहीं कर रहा है, यह कभी नीचे आता है, मतलब 99-99 तक जाता है, उसके बाद यह वापस आ जाता है, और अभी का आप टाइम भी देख सकते हैं, कि मार मार्केट प्राइस पे ही बेच देना चाहिए, यहाँ पे जब भी आप टार्गेट प्राइस सेट करते हैं, तो वहाँ पे जादा समय आपको वेट नहीं करना है, मुश्किल से 15-20 मिनिट तक वेट करें, और अगर आपको लगता है कि स्टोप लोस नहीं टच करेगा, तो निकल जाना चाहिए, ऐसे इस्तिति में मार्केट का मूड बदल सकता है, और मार्केट आपके खिलाब जा सकता है, तो यहाँ पर देखे, अब मेरे को यह सेल करना होगा, तो जो भी आप एस टोप लोस लगाए हैं, उसको तो पहले आप किंसल कर दीजे, उसके बाद इसको आपके 338 का प्रोफित बनाया था, और इसमें 184 का, मैं उमीद कर रहा था कि 2-500 रुपे बने, लेकिन फिर भी इतने बनने के बावजूद भी यहाँ पर देखे, पांसो बाईस रुपे का प्रोफित हो चुगा है, मैं 600 के आसपास का यह प्रोफित में चाह रहा था, लेक इसमें आपको सेल कर देना चाहिए, और जो भी मार्केट प्राइस है, उसी एक सेल कर देना चाहिए, तो यहाँ पर दिखे, मैं ने सेल कर दिया और सेक्सेश्पूर, यहाँ पर दिखे, पांसो बाईस रुपे का आज का प्रोफित है, जो कि मैं ने 12 से 13 सुरुपे लगा क करके इस प्रोफिट को मैं निकाला हूँ तो दोस्तों दिखिए जब आप प्रोफिट करते हैं तो हर दिन अलग अलग नजारा होता है जैसे माली जी कि कल आप प्रोफिट बनाए 500 का 800 का एक हजर का तो यह जरूरी नहीं है कि आज भी आप एक ही हजर का बनाए अगर आपको ब्रज मेराज चल जाएगा मार्केट मेरे को समझ नहीं आ रहा है तो मार्केट प्राइस पे सेल करके 200 हो 300 500 जितना हो सेल करके निकल जाना चाहिए जब market एक बेस पे चलता है कि हाँ गीर आए गीर आए तो मेरे को लोस समझ में आता है लेकिन कई बार gap up चलता है कभी उपर कभी नीचे ऐसे में लोस हो सकता है और जब market close होने वाला रहता है तो खास तोर पर इसी तरीके का market करता है कभी ऊपर और कभी नीचे होगा तो ऐसे में हमें लोज का डर था तो इसलिए मैं यहाँ पे sell कर दिया और आप भी आगे से कभी भी trade करेंगे तो जब तक market समझ में आ रहा है तभी तक आपको trade करना है और जब market समझ में नहीं आए उसी समय आपको sell करके आप अपना profit ले करके निकल जाईए तो यहाँ पर दोस्तो दिखी यह है मेरा आज का profit जो की profit मैं निकाला हूँ तो दोस्तो इस तरीके से आप भी यहाँ पर trading कर सकते हैं और अगर आप चाहें तो कम पैसे में भी अगर आप सही तरीके से सीखते हैं तो इस तरीके से आप भी profit निकाल सकते हैं